Anand tutorial में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा क्लास है तीन, हिंदी जीरो से कैसे हम पढ़ना सीखें, इस विषय में आज हमारी तीसरी क्लास है। ठीक है, अगर आप लोगों ने तीसरी इसके पहले की दोनों क्लास नहीं देखी है तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाकर इसके पहले की दोनों क्लास देखिए, क्योंकि अगर आप शुरू की दोनों क्लास नहीं देखोगे तो आपको इस क्लास में ज़्यादा समझ में नहीं आएगा। अगर आपको हिंदी पढ़ना और लिखना सीखना है तो आपको शुरू से पहली क्लास से लेकर आपको आखिरी क्लास तक पूरा वीडियो देखना है। पूरा वीडियो देखने के बाद मैं एकदम फुल गारंटी के साथ कहती हूँ कि आपको हिंदी पढ़ना जरूर आ जाएगा। ठीक है, तो चलो आज की पाठशाला में हम दो अक्षरों के बिना मात्रा वाले शब्द कैसे पढ़े जाते हैं हम वो देखेंगे। अपनी क्लास शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम पढ़ने में इतने मग्न हो जाते हैं कि हम सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, फिर हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। अगर किसी को कुछ दिक्कत है, समय, समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपसे व्हाट्सएप कॉल पर बात भी कर सकती हूँ। मैं अपना नीचे व्हाट्सएप नंबर दे दूंगी, अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम है तो आप मुझसे बात कर सकते हो। ठीक है, चलो आज हम दो अक्षरों के बिना मात्रा वाले शब्द पढ़ेंगे। तो ये है बच्चों ल और ये है व, ल। अ ब, अब। ह म, हम। च ल, चल। क ट, कट। ठ ग, ठग। स ब, सब। प ल, पल। ज ल, जल। व न, वन। व र, व र वर, स व सव, य स यस, च म चम, च ख चख, ब ल बल, ह क हक, त ल तल, ख ट खट, घ ट घट, ट ब टब, क र कर, व र वर, घ न घन, ज य जय, न ल नल, ज ल जल, ह म हम, क ब कब, त ब तब, अ ब अब, ज ब जब, त न तन, म न मन, घ र घर, ह म हम। तो ये हो गया बच्चों दो अक्षर वाले बिना मात्रा के शब्द। इसमें कोई भी मात्रा नहीं लिखी गई है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे बिना मात्रा वाले वाक्य। अभी हमने शब्द पढ़ा, अब हमें वाक्य पढ़ना है जिसमें किसी भी प्रकार की कोई भी मात्रा ना हो। मेरा ये वीडियो जो भी देख रहे हैं, अगर आपका घर में छोटा बच्चा है और उस हिंदी में उसे समझो अभी वो चार साल का या तीन साल का है और आपको हिंदी पढ़ाना है, तो आप यहीं से शुरुआत करिए। पहले उसे स्वर और व्यंजन क ख ग घ अंगा ये सब याद करवाइए। फिर उसके बाद आप उसे बिना मात्रा वाले शब्द, जैसा कि आपको मैंने अभी यहाँ पे बताया है, ये शब्द आप उसे पढ़ाइए। या आप बड़े हो और आपको हिंदी सीखना है तो भी आप यही करिए। ठीक है, तो ये हमारे शब्द हो गए। हमने दो अक्षरों के बिना मात्रा वाले शब्द इस क्लास में भी हमने पढ़ा है और जब हमारी दूसरी क्लास हो चुकी है उसमें भी हमने दो अक्षरों के बिना मात्रा वाले शब्द पढ़ चुके हैं। अब हम वाक्य पढ़ेंगे कि बिना मात्रा वाले वाक्य कैसे पढ़े जाते हैं। ठीक है, शब्द पढ़ना आप लोगों को आ गया है। मैं आपको जो भी पढ़ा रही हूँ इसकी प्रैक्टिस आप अपने घर में करते रहिए, क्योंकि ये कहा गया है, जब हम बार बार किसी चीज को करते हैं तो वो हमें याद हो जाता है। तो वही काम आपको भी करना है, ठीक है। तो आप शब्द पढ़ना आपको आ चुका है। अब बिना मात्रा वाले वाक्य किस प्रकार पढ़े जाते हैं वो हम देखेंगे, ठीक है। रेडी हो आप लोग? चलो, जब मैं पढ़ रही हूँ तो मेरे साथ आप जो भी मेरा ये वीडियो देख रहा है और जिसे भी हिंदी सीखना है वो मेरे साथ में पढ़ता पढ़ेगा, ठीक है। तो चलो, प व न पवन, घ र घर, च ल चल, पवन घर चल। इसमें कोई भी मात्रा नहीं है। आगे देखिए, ड र डर, म त मत, डर मत, पवन घर चल, डर मत। आगे देखो, न ल नल, प र पर, च ल चल, नल पर चल, ज ल जल, भ र भर, अ ब अब, ब स बस, क र कर, अब बस कर, य स यस, ज ग जग, र ख रख, यस जग रख, छ त छत, प र पर, च ल चल, छत पर चल, अ ब अब, ख त खत, प ढ़ पढ़, अब खत पढ़, ड र डर, म त मत, डर मत। एक बार हम शुरू से फिर से पढ़ते हैं, ठीक है।
पवन घर चल, डर मत, नल पर चल, जल भर, अब बस कर, यस जग रख, छत पर चल, अब खत पढ़, डर मत। अब आगे देखते हैं। बच्चों, हम जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही हमें पढ़ना जल्दी आएगा। तो जो आपको मैं बता रही हूँ ना, इसे आप घड़ी घड़ी प्रैक्टिस करते रहिए। आगे देखिए। ज ग जग, भ र भर, क र कर, र ख रख, जग भर कर रख। स च सच, स च सच, क ह कह, सच सच कह। ह ल हल, र ख रख, क र कर, च ल चल, हल रख कर चल। र थ रथ, प र पर, चढ़ चढ़, रथ पर चढ़। बस बस, प र पर, चढ़ चढ़, घर घर, चल चल, कर कर, टब टब, भर भर, घर चल कर टब भर। जय जय, घर घर, चल चल, जय घर चल। जय जय, वन वन, चल चल, जय वन चल। न ल नल, प र पर, ज ल जल, भ र भर, नल पर जल भर। मैं बोल रही हूँ, आप लोग मेरे साथ दोहरा रहे हो ना? चलो एक बार और पढ़ो। जग भर कर रख, सच सच कह, हल रख कर चल, रथ पर चढ़, बस पर चढ़, घर चल कर टब भर, जय घर चल, जय वन चल, नल पर जल भर। ठीक है? तो ये हो गए हमारे बिना मात्रा वाले वाक्य। तो आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आज हमने बिना मात्रा वाले वाक्य और शब्द पढ़े हैं। इसी प्रकार के अगर आपको और भी शब्द मिल रहे हैं किताब में तो आप वो भी पढ़िए। ठीक है? मैं आपको कल बताऊंगी कि और कौन कौन सी किताब आपको खरीदना चाहिए। आप वो किताब खरीदेंगे तो आपको पढ़ने में और भी सुविधा हो जाएगी। मेरा ये वीडियो सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, बल्कि उन सभी के लिए है जो हिंदी पढ़ना सीखना चाहते हैं। अगर आपको मेरी क्लास ज्वाइन करना है ऑनलाइन तो आप मुझे कमेंट करिए, फिर यूट्यूब पर मैं अपना ऑनलाइन क्लास शुरू कर दूंगी। लेकिन मुझे शुरू करना है कि नहीं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आप मुझे कहोगे कि नहीं टीचर आप हमें ऑनलाइन पढ़ाइए, तो मैं ज़रूर आप लोगों के लिए ऑनलाइन क्लास शुरू कर दूंगी। नहीं तो यूट्यूब पर वीडियो बनाकर तो मैं हमेशा डालती रहूँगी। सब आपके ऊपर है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं टीचर हमें ऑनलाइन पढ़ाए तो हमें ज़्यादा समझ में आएगा, तो मैं उसके लिए भी रेडी हूँ। ठीक है, आपको जैसा चाहिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और मैं पूरी तरह से गारंटी के साथ कहती हूँ, अगर आपने मेरा ये शुरू से लेके पूरा अंत तक सारी क्लास का वीडियो देखा तो आपको हिंदी में पढ़ना लिखना जरूर आ जाएगा। ठीक है, आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा उसके लिए धन्यवाद। तो अगली क्लास में हम तीन अक्षर वाले बिना मात्रा के शब्द और वाक्य पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज का हमारा ये क्लास यहीं पे समाप्त होता है। आप लोगों ने यहाँ तक पूरा वीडियो देखा उसके लिए धन्यवाद। एक बार फिर आपको याद दिलाती हूँ, please like subscribe. Thank you. जय हिंद, जय भारत।